सुप्रिम कोल्ट ने उस याचिका पर विचार करने से इंकार कर दिया है जिसमें प्रुशों की महिलाओ और दोनों के लिए शादी की नियूंतम उम्र 21 साल करने का अनुरोद किया गया था कोल्ट ने कहा है कि ये उम्र दे करने के लिए संसत को कानून बनाने के निर्देश देने जैसा होगा चीफ जस्टिस ओफ इंडिया डी वाई चंदरचूड नियायमूर्ति पीएस नर्सिंग और नियायमूर्ति जे बी पारदिवाला की बैंच ने कहा कि वे इस मुद्रे पर पैदा होगी जहां महिलाओ की शादी के लिए कोई नियूंतम आयू नहीं होगी प्रधान नियायधीश ने कहा कि अगर अदालत इस दलील पर विचार करेगी तो ये संसत को नियूंतम आयू ते करने का निर्देश देने जैसा होगा बैंच ने आगे कहा इन कार्यवाहियो में चुनोती पुरूशों और महिलाओ की शादी की उम्र पर परसनल लोग को लेका थे हमने 20 फरवरी 2023 को अश्वनी उपाध्याय बना भारा संके एक समान मामले में ही फैसला किया है पारित आदेश के मते नजर याचिका खाविश की जाती है शाहिदा कुरेशी की दाया य याचिका में महिलाओ के लिए शादी की कानूनी उम्र को बढ़ा कर पुरूशों के बराबर 21 साल करने का रोट किया गया था तो दोस्तों सुप्रिम कोर्ट के इस फैसले पर आपका क्या कहना है आप हमें कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताए वीडियो अच्छा लगा हो त जरूर करें